विल्कम टू Start reciprocal Center आज हम यहां पे बात करने वाले हैं Westlife, Food के यहां पे Q4 के जो number कंपनी ने Commissioner पेस किये हैं आज आते हैं यहां पे नीछे कंपनी के जो Q4 के number है वो यहां पे देख लिए हैं डारेक्ली तो जो Q4 के number है Consolidated number Statement of Addicted Consolidated Number तो वो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे अगर आते हैं जो total income आई है company की इस quarter वो अगर आप देखोगे वो 566 क्रोड आई है यह जो value दी गई है यह लैक्स में दी गई है इसलिए मैं यहाँ पे ऐसा convert करके बोल ला हूँ तो थोड़ा सा आपको भी यहाँ पे idea होना चाहिए तो 567 करोड के आसपास यहाँ पे जो total income है वो यहाँ पे आया है last quarter यहाँ पे 604 करोड के आसपास आया था और last year same quarter में 561 तो साल दर साल तो यहाँ पे बढ़ा बट Q on Q basis पे यहाँ पे जो income है वो यहाँ पे कम हो गया तो वो चीज़ यहाँ पे देख सकते हो और जो expenses हैं ख से 80 करोड last year के same quarter में 534 करोड तो साल दर साल यहाँ पे expenses भी यहाँ पे बढ़ गये हैं बट Q on Q basis पे revenue ड्रॉप हुआ है इसी करण से यहाँ पे जो खरसे हैं वो भी यहाँ पे ड्रॉप हुए है profit यहाँ पे before tax company ने बनाया किता वो यहाँ पे बहुत माइने रखता है तो 1. 1.95 करोड यहाँ पे company ने profit बनाया है last quarter 23 करोड और last year के same quarter में 27 करोड यहाँ पे company ने profit बनाया था तो profit यहाँ पे बहुत तेजी से decline हुआ है तो वह चीजी यहाँ पे देख सकते हो नमबर यहाँ पे थोड़े negative side यहाँ पे company ने पोस्ट किये है profit after tax अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 36 लाका only company को profit हुआ है last quarter 17.24 लाक का profit था और करोड का profit था और last year के same quarter में 20 करोड के आसपास का company को profit था तो company का जो profit है Q on Q basis पे बहुत तेजी से decline हुआ है दर साल भी यहाँ पे बहुत तेजी से decline हुआ है इसकारण से market भी इसको यहाँ पे negative consider कर रहा है negative number company ने पोस्ट ही किये है आपको number कैसे लगे comment box में comment करके बचलूर बताएगा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like करिएगा चैनल पे नेवने चैनल को subscribe करिएगा मिलते एम नेक्स वीडियो में